इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ Maths के संख्या पद्धति चैप्टर का एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये दशमलव में जो संख्या है, इसको p अपॉन क्यू के रूप में हमें लिखना है। ओके तो देखो, जब भी हमारे पास इस तरह से क्वेश्चन आता है, सबसे पहला स्टेप हमारा क्या होता है? हम लिखते हैं माना, और ये जो संख्या यहाँ पर है उसको x नाम दे देंगे। X बराबर zero point six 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 dot dot dot, ठीक है। और ये हो गया समीकरण नंबर एक। कोई भी संख्या हो, पहला स्टेप हमेशा ये होगा। अब इसके बाद क्या करना है देखो, अब यहाँ पर बताओ कितने अंक रिपीट हो रहे हैं, कितने अंक यहाँ पर बार बार आ रहे हैं। तो आप नोटिस करेंगे कि केवल एक ही अंक यहाँ पर रिपीट हो रहा है। तो जब एक अंक रिपीट होता है तो हमेशा उसमें 10 से गुणा करते हैं, दो अंक रिपीट होते हैं तो 100 से गुणा करते हैं, और तीन अंक रिपीट होते हैं तो 1000 से गुणा करते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछते हैं कि सर आपने 10 से गुणा क्यों कर लिया। तो देखो, ये इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का टेक्निक होता है। अगर हमारे पास क्वेश्चन इस तरह से होता है zero point four one four one four one dot dot dot, तो यहाँ पर आप पाएंगे कि दो अंक रिपीट हो रहे हैं। तो इसीलिए अगर इस तरह से कोई क्वेश्चन होता हम उसमें 100 से गुणा करते, क्योंकि इसमें दो अंक रिपीट हो रहे हैं। अब यहाँ पर एक अंक रिपीट हो रहा है तो केवल 10 से गुणा करेंगे, ठीक है। तो हम लिखेंगे कि समीकरण एक में 10 से गुणा करने पर, जब समीकरण एक में 10 से गुणा करेंगे तो ये टेन एक्स हो जाएगा, और जो राइट हैंड साइड है उसमें पॉइंट एक प्लेस दाईं ओर खिसक जाएगा, तो ये हो जाएगा six point six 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 dot dot dot. ये दूसरा समीकरण है। और यहाँ पर दूसरे समीकरण से पहले समीकरण को माइनस करेंगे, तो समीकरण दो से समीकरण एक को घटाने पर, तो समीकरण दो ऊपर लिखेंगे हम और समीकरण एक को नीचे लिखेंगे इसके, तो ये इस तरह से है। और अब माइनस करेंगे तो देखो यहाँ पर हमें थोड़ा सा एक चेंज ये करना है कि यहाँ पे एक और सिक्स हमें लिखना है। क्यों? देखो पहली बात तो यह है कि सिक्स की कोई कमी है नहीं, यहाँ तो अनंत सिक्स है। और दूसरी बात यह है कि जब हम इसके ऊपर ऐसे लिखेंगे तो माइनस करने में बड़ी आसानी होगी, इसलिए हमने ये सिक्स यहाँ पे लिखा है ताकि माइनस करने में आसानी हो। तो यहाँ पर अब इनके ये माइनस करेंगे हम, ये तो हो जाएगा नाइन एक्स, और राइट हैंड साइड देखो ये हो गया छः में से छः गया ज़ीरो, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो, ये ज़ीरो, पॉइंट ये आ गया। तो यहाँ पर पॉइंट के बाद कि ज़ीरो है, इनका कोई वैल्यू नहीं है तो इनको हम हटा देंगे, और हमारे पास है x बराबर सिक्स अपॉन नाइन। ऊपर नीचे ये कटते हैं, ये तीन दूने छः, तीन तिया नौ, और इस तरह से हमारा फाइनल आंसर आ गया है x बराबर दो बटे तीन। तो जो क्वेश्चन हमारे पास था कि zero point six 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 dot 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 ये क्या है, तो ये है दो बटे तीन, ये हमारा आंसर है। I hope आपको समझ आया होगा। ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के और वीडियोस के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Playlist चेक करें।